जै श्री महाकाल एक बार फिर से आप सब का बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार एकाउंटिंग गुरू में तो आज इंट्रोडेक्शन आफ एकाउंटिंग का लेक्शन नमबर थी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और लेक्शन नमबर थी को हम पढ़ें उससे पहले जरा लेक्शन नमबर वन और टू को थोड़ा सा रिवाइस कर लेते हैं क्यूकि बिना रिवीजन के आपको ये नहीं पता चलेगा कि अभी तक हम लोग क्या-क्या कवर कर चुके हैं जो बच्चे पहली बार इस लेक्शर को देख रहे हैं उनसे मैं एक ही चीज कहूंगा कि बिटा आप पुराना जो लेक्शर है हमारा पहला और दूसरा उसको आप देखिए ताकि ये वाला लेक्शर आपको बहुत अच्छे से समझ में आए ये को समझ में तो आएगा लेकिन जब आप पुराना भी कवर करेंगे न तो और अच्छे से चीजें आपको समझ में आएंगी चलिए फिर स्टार्ट करते हैं देखिए अभी तक हम लोग क्या-क्या कवर कर चुके हैं वह देख लेते हैं कि अभी तक हम लोगों ने मीनिंग ओफ एकाउंटिंग के बारे में एक्स्प्लेइन किया था मीनिंग ओफ एकाउंटिंग के साथ साथ आपको फीचर ओफ एकाउंटिंग के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ लिया है यह आपके कुछ टॉपिक हैं जो कि हमने चाप्टर in the bookkeeping and accounting and accountancy एक नई चीज थी वो भी हमने कल की class में ही आपकी cover कर ली है आज ही class में हम सबसे पहले बात करेंगे आपका advantage and disadvantage of the accounting कि कई बार ऐसा देखा गया है कि आपके exam में advantage or disadvantage को लेकर 3 से 4 नुमर के question पूछे जाते हैं या आप यह भी कह सकते हो कि merits and demarits of the accounting एडवांटेज को आप married भी कह सकते हो और disadvantage को आप demarit भी कह सकते हो या इसे एक और नाम से जानते हैं हम limitation के नाम से भी हम लोग क्या करते हैं तो चले फिर बिना किसी देरी के class को start करते हैं और class को start करने से पहले अगर आप इस लेक्चर को किस जगां से देख रहे हैं इसके बारे में ज़रूर कमेंट करिएगा और बाकि किसी भी जानकारी के लिए हमारा जो नमबर आपकी स्क्रीन पर है उस नमबर को भी आप हमें उस नमबर पर आप हमें whatsapp या message कर सकते हैं फिर फिर start करते हैं आज की class का आज की class को तो सबसे पहला heading क्या है आपका what is the advantage of the accounting या आप इसे एक और नाम दे सकते हैं merit of accounting merit of accounting merit या advantage क्या मतलब होता है जैसे क्या होता है कि हम accounting use तो कर रहे हैं अभी तक आपने feature के बारे में भी पढ़ लिया आपने importance के बारे में भी पढ़ लिया लेकिन अब सवाल यह उठता है कि अगर हम accounting को follow करते हैं तो उसका क्या benefit होगा आप यहां पर एक सब दौर भी लिख सकते हो benefit इसका एक सब दौर भी लिख सकते हो और वो क्या है आपका benefit तो आप से ये भी पूछ सकता है कि benefit of accounting बताईए या merit of accounting बताईए या फिर आपका advantage of accounting बताईए तो तीन तरीके के question रहेगा लेकिन answer क्या रहेगा आपका same ही रहेगा इसलिए फिर start करते हैं देखिए सबसे पहला आपका क्या कहता है provide the information about the financial performance अब कल की class की अगर हम बात करें कल नहीं lecture number one की अगर हम बात करें तो lecture number one में मैंने आपको ये circle बताया था accounting cycle बताया था accounting cycle में जो आपका summarization वाला portion था और summarization वाले portion में आपने तीन portion ही पढ़े थे याद ऐसे सब को सबसे पहला क्या था आपका 대해서 सबसे पहले आपका क्या था trial balance था फिर क्या था trial balance की बाद क्या था और final account के बाद पिर आपका क्या था balance sheet था यानि balance sheet ही responsible है आपके financial performance को explain करने के लिए या आप ये भी कह सकते हो कि सर बैलन सीट की सहायता से हम किसी भी और्गनाइजेशन का financial performance पता कर सकते हैं financial performance का मतलब क्या है ऐसे आप समझो कि भाई सीधी सी बात है जैसे सपोस करिए कि मेरी जेब में एक लाख रुपए पड़े हैं लेकिन एक लाख रुपए अभी दो मिनट के बाद मुझे किसी को transfer करने है या किसी को मुझे देने है ज़रा बताईए क्या वो 2 लाख मेरे हैं क्या वो मेरी financial position यानि मेरी financial position को हिंदी में क्या कहते हैं वित्तिय स्थिति कहते हैं और का मतलब क्या होता है इसला इसे समझों कि जब कोविड वाल व इस तो उसमें जिस्यूम के लिए यानि च्छुट्टियों के दिन थे लेकिन जिनके पास पैसा नहीं था वह 400 km पैदल अपने घर जा रहे थी चल दे रहे थे मुझे याद है एक बच्ची है 14 या 15 साल की बच्ची थी वो बंबई से बिहार अपने फादर को साइकल पर बैठा कर ले कर आई थी क्योंकि उसकी financial position अच्छी नहीं थी उसके पास पैसे नहीं थे तो financial position क्या बताता है कि आपकी वित्तिय इस्थिति और वित्तिय इस्थिति मतलब the ability to pay the liability आप ऐसे समझो आप अगर किसी से पूछो कि financial position का मतलब क्या होता है तो आइसका सीधा आंसर होता है कि ability to pay liability और यह liability चाहे आपकी internal liability हो या चाहे आपकी क्या हो external liability हो कोई फर्क नहीं पड़ता एक organization की ability ही उसकी financial position को क्या कर देती है explain कर देती है clear हो गया point अब इसमें देखें क्या लिखा है इसमें कहता है कि accounting provide the future information federal information about the financial performance during the given period of the time during the given period of time आप इसको यह भी कह सकते हो यह जो during the given period of time है यह आपका particular date से संबंदित है यह आपका किस से संबंदित है बेटा particular date से संबंदित है और इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि जो आपकी balance seat होती है ध्यान से सुननीजे जो आपकी क्या होती है balance seat होती है वो आपका एक particular date को बनाई जाती है जो trading account होता है जो profit and loss account होता है वो आपका साल भर के बाद में बनाय जाता है यानि during the year के लिए बनाय जाता है लेकिन जो आपकी balance seat होती है वो आपकी during the particular date पे बनाई जाती है यानि एक निश्चित दिन के लिए बनाई जाती है एक निश्चित किथी पर बनाई जाती है इसलिए यहाँ पर सब्द लिखा है giving a period of time फिर आगे क्या लिखा है फिर इसमें एक सब्द और लिखा है कहता है like profit earn और loss included over the period and the financial position of the particular यह सब्द देखे क्या लिखा है point of time समझ में आ गया कि नहीं आ गया तो पहला advantage यही है कि आप financial accounting की सहायता से financial position के बारे में क्या कर सकते हैं पता कर सकते हैं उसके बारे में आप जानकारी इकठा कर सकते हैं अब दूसरा point है हमारा क्या provide the access to the management यानि जब आपके पास एक information आ जाएगी जब आपके पास एक proper result आ जाएगा तभी तो आप management decision ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा इसे management क्या ले पाएगा decision ले पाएगा सीधी सी बात है एक बात बताएगे माल लीजिए आप ही लोगों की अगर हम बात करें अभी आप लोग माल लीजिए class 12 में 99% आता कितना परसंट आता 99% आता तो आप अपने घर वालों से कहते कि पापा मेरे को Harvard में जाना है America में जाना है पढ़ने London में जाना है पढ़ने तो आपके घर वाले भी कहते ठीक है बिटा जाओ क्यों क्योंकि पापा को पता है यह आपकी काभिलियत क्या है आपने 99 में लाए हो आपकी काभिलियत पता है लेकिन इसी के just opposite आप 33% लेकर आओ और उसके बाद कहो कि पापा हमें जर्मन जर्मनीम जाना है पढ़ने हमको अमेरिका में जाना है पढ़ने पापा क्या कहेंगे पापा क्या कहेंगे तो पापा कहेंगे आओ केनाई में पढ़ लो आओ गनपत सहाय में पढ़ लो राणा परताप में पढ़ यही चीज होती है जब फाइनिंचियल पूजीशन अच्छी होती है तो मैनेजमेंट उसको और बहतर करने के लिए काम करता है और अगर फाइनिंचियल पूजीशन खराब होती है तो भी ऐसा नहीं कि मैनेजमेंट हाथ खड़ा कर देगा मैनेजमेंट क्या करेगा मैनेजमेंट उस खराब पूजीशन से निकालने के लिए क्या करेगा काम करेगा एक बात बताइए अगर लॉस कमाना है क्या लॉस कमाया जाता है कि प्रॉफिट कमाया जाता है प्रॉफिट कमाया जाता है हर वेक्त किसके लिए काम करता है प्रॉफ प्रॉफिट के लिए ही कर रहा है आप भी पढ़ रहे हो ना तो आप भी प्रॉफिट के लिए पढ़ रहे हो कल को आपको भी कुछ ना कुछ अपना जीवन क्या कहते हैं सर्वाइब करने के लिए कहीं ना कहीं बिजनेस जॉब या प्रोफेशन को जॉइन करना ही करना यहां पर देखो यहां पर लिखा क्या है सब्द पढ़िए कहता है क्या सब्द लिखा है business planning decision making and exercising control यानि control बहुत जरूरी चीज़ है planning आप कर लो decision भी ले लो आप सब कुछ अच्छा कर लो लेकिन control ना कर पाओ क्या लगता है अब कुछ अच्छा हो पाएगा पता चला आप 200 की speed से गाड़ी चला रहे हैं लेकिन गाड़ी ही नहीं आप control कर पाएंगे ना तो आप रहेंगे ना तो आपकी गाड़ी रहेगी ठीक है और जिसके उपर गए वो भी गया चलो फिर कहता है फॉर दिस इट प्रोवाइड दा financial information इन दा फॉर्म आप रिपोर्ट यानि आप जो भी आप information देंगे वो आपका किस फॉर्म में रहेगा रिपोर्ट के फॉर्म में रहेगा जैसे आप cash flow statement प्रिपेर करते हो आप profit आप balance seat statement प्रिपेर करते हो आप comparative statement प्रिपेर करते हो यह सारी चीजें यह बताती है कि आपके business organization की position क्या है clear हो गया बिटा फिर अगला advantage क्या है कहता है facility of the comparative study आपको याद हो तो आप लोगों ने class 12 में एक chapter पढ़ाता comparative balance seat यादी नहीं होगा किसी को यादी नहीं होगा चलिए मैं याद दिला देता हूं एक तरफ ऐसे 2021 दिया रहता था और एक तरफ आपका 2022 दिया रहता था फिर तीसरा column में change लिखा रहता था और फिर उसके बाद percentage of change लिखा रहता था अब कुछ याद आया कि अब कुछ याद आया किताब number three cvc board किताब number three cvc board और यूपी बोर्ड वाले किताब number एक है उनके में सब एक ही में है अब याद आया तो यह क्या है comparative study ही तो कर रहे हैं जैसे माल लीजे आपकी एठो बिल्डिंग है बिल्डिंग का पहले प्राइस था आपका पांच लाग अब उसका प्राइस हो गया है दस लाग ठीक है तो आपका चेंज कितना हुआ पांच लाग positive में हुआ है तो फिर उसके बाद आप इसी को percentage में convert करते थे तो यही चीज तो comparative है यानि comparative का मतलब सिर्फ balance को लेकर नहीं होता comparative का मतलब यह होता है कि आपने जो decision रखा है वह decision कितना helpful है कितना profitable है क्योंकि एक चीज जानिए अगर एक ही चीज बार बार होती रहेगी न तो उसमें आपका interest खतम हो जाए और फिर उसके बाद बहुत ज्यादा chances है कि आप उसको चीज को छोड़ दीज जैसे आप एक काम करो एक ही काम को आप तीस दिन लगातार करो मैं कह रहा हो इतना लंबा ही क्यों जाना तो ये तीन दिन करके देख लो यार तो ये तीन दिन करके देख लो होता है कि नहीं होता है होता है यह भी चीज आप देखो comparative मतलब तुलना करना तो आप accounting की सहायता से तुलना भी कर सकते हो अब सवाल यह उड़ता है कि सर तुलना किसका करेंगे अरे जो आपने डिसीजन लिया है जो आपने प्लानिंग कर रखी है जो आपकी फाइनेंशेल पूजीशन है उन सब की आपको क्या करना है इसमें क्या लिखा है बाइग कीप दा सिस्टमाटिक रिकॉर्ड और प्रिपेर और प्रिपरेशन ऑप दा रिकॉर्ड रिपोर्ट एड़ रेगूलर इंटरवल एकाउंटिंग हेल्प इन दा मेकिन हाग परिजन समझ में आ गया कि नहीं आ गया फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका चौथा आडवान्टेज है आपका सेटलमेंट इन दा हेल्प इन दा सेटलमेंट ऑब टेक्स लेईबिलिटी एक महीने तक मैं एक ही सवाल पूस्ता था कि आपके घरवालों ने मुझे में क्या देखा नहीं मेरी सकल भी अच्छी नहीं अभी भी अच्छी नहीं यह पहले तो और विकार थी पहले बहिंगे अच्छी नहीं थी तो मैं बार-बार एक ही चीज पूस्ता फ्रक्र फिर ऐखी चीज पूस्ता यह बताओ अभाईय ने क्या देखा मुझे उसमें भावी ने क्या देखा मुझे पापा ने देखा उन्होंने अब क्या है कि मुझे कोई भाव देता था नहीं जब मुझे कोई भाव देता नहीं तो एक आएक आइसा आइसा लडू मिल गया अच्छा खाने को फिर किस्मत चलिए ठीक है तो कंप्रेजन करिए आप लोग भी टाइम टू टाइम आगे देखेंगे सेटलमेंट आप टेक्स लाइबिलिटी की बात करते हैं तो देखें टेक्स लाइबिलिटी क्या होती है अब देखो एक चीज़ जानों बेटा मैं आपको थोड़ा सा याद दिला दू ठीक है टेक्स लाइबिलिटी की बात करते हो हमारे देश में अगर हम टेक्स की बात करते हैं तो हमारे देश में दो तरीके के टेक्स लगाए जाते हैं एक होता है आपका डारेक्ट टेक्स और एक होता है आपका इंडारेक्ट टेक्स अब चाहे आप डारेक्ट टेक्स की बात करो चाहे आप indirect tax की बात करो बाई-साब payment तो सरकार को करना ही करते, तो जब आप सरकार को payment करोगे अच्छा अगर आपने payment नहीं किया ज्यादा कुछ नहीं होगा आपके यहां पर पूटिस आएगी आपके आँ छापा पड़ेगा इंकम टैक्स एडी खलाने ढ़काने का छापा पड़ेगा और आपको हो सकता जेल जाना पड़ेगा अभी देखो कुछ दिन पहले आपने देखा होगा एक वेक्ति हैं आपके कहां के हैं पता नहीं मुझे याद नहीं आ रह पांसो करोड़ चार से पांस दिन तो लग गया साला गिनने में पांसो करोड़ आप यह सोचो ना अब उनसे अब उनसे पूछा जाए कि भाईया यह पैसा कहां से आया क्या बताएंगे वह क्या बताएंगे पांसो करोड़ कहां से आया मतलब उन्होंने फ्रॉड किया और क यह कई दिनों का नहीं कई महीनों का भी नहीं कई सालों का फ्राड होगा यह आप जानों इसी लिए बिजनस को क्या करना रहता है समय समय पे अपनी टेक्स लाइबिलिटी को पे करना रहता है और अगर वो अपनी टेक्स लाइबिलिटी पे कर देते तो क्या उनके घर छापा पढ़ता नहीं पढ़ता इसमें क्या लिखा है कहता है systematic accounting help systematic accounting record help in the settlement of the various tax liability such as the income tax such as the GST GST यानी indirect tax की बात यहां पर की गई है clear हो गया फिर उसके बाद अगला point क्या है बिटा helpful in the rising loan एक चीज जानिए जब भी आप loan लेने जाते हो ना तो bank सबसे पहले आप से यह मांगता है income tax return ITR और वह भी एक साल का नहीं कि इन साल का income tax आप से तीन साल का tax return मांगता है और अगर आप आप उसको दे दोगे तो ही आपको वह loan देगा otherwise वह भूल जाईए आप उसे loan लेंगे आप ठीक है तो ITR income tax return आप इसको लिख लीजेगा कहीं पर आप commerce के student है तो आपको हर एक चीज बहुत अच्छे से याद रखनी चाहिए income tax return फिक है इंकम tax return तो बैंक आपसे क्या मांगता है तीन साल का ITR मांगता है और अगर आप अपनी tax liability settle करते आ रहे हो तो ही तो आप income tax return file कर पा होगे और अगर आप अपनी tax liability आपको लोन भी नहीं मिलेगा जब आपके account में ही जोल है जब आपके account में ही problem है तो क्या आप income tax return file कर पाओगे और जब आप return file नहीं कर पाओगे तो क्या आपको लोन मिलेगा answer है नहीं ठीक है तो यह भी एक benefit है अगर आप file कर रहे हैं तो लोन के लिए आप ready रहे हैं कहता है बैंक एंद फाइनिशल institution grant a loan to the firm on the base of the apprailses of the statement of the firm बैसी बात है जो भी आपके books of account है जो भी आपके जो भी आपके बुक्स आफ एकाउंट है उन बुक्स आफ एकाउंट को देख कर आपका क्या किया जाएगा बैंक आपसे बैंक आपको क्या करेगा लोन प्रोवाइड कर देगा क्लियर हो गया उसके बाद एक और point देखिए कहता है help in the decision making कौन सा decision making ये management वाला क्या decision making क्या accounting प्रोवाइड दा useful information for the management for the taking decision clear हो गया ये point ये आपके advantage है ये आपके क्या है advantage है या merits है या फिर आप इन्हें benefit भी कह सकते हो अब जल्दी से आगे बढ़ते हैं और दूसरे heading की तरफ चलते हैं और हमारी अगली heading क्या है what are the limitation of the accounting या फिर आप इसे de-merit भी कहते हैं सबसे पहला de-merit क्या है accounting is not a precious यह क्या होता है एक चीज जानिए accounting कभी भी 100% exact result नहीं देता चैंसर सुनिएगा accounting कभी भी 100% exact result नहीं देता क्योंकि बेटा यह बनाया किसके द्वारा जाता है अब बताईए देखे जो मैंने highlight किया है पड़िये जरा क्या लिखा है किसके द्वारा बनाया जाता है परसन के द्वारा और परसन क्या होता है बेटा गलतियों की एक मूर्ति होती है परसन क्या है गलतियों का एक पुतला है एक चीज जानिए गलती से एक जीरो अगर उसने नहीं लगाया न तो 9% पीछे हो जाएगा और गलती से एक जीरो ज्यादा लगा दिया तो 9% ज्यादा ह जाएगा करके देखो जैसे अभी आपको एक है आपको दस लिखना था आप खाली एक लिखे इसका मतलब आपने नौ डिजट पीछे हो गए कि नहीं हो गए पर आपको एक लिखना था अब zero लगा दिये तो not is it आगे हो गए ये भी तो होता है तो कभी भी आप ये मत सोचिएगा कि accounting information के base पर आप ये कहो कि ना ना ये company 100% एकदम सही है अब ये नहीं कह सकते क्योंकि देखिए आपने एक scam सुना होगा scam 1992 हर्षत महता हर्षत महता क्या करते थे कि अपने जो books of account होता था उसी में वो fraud करते थे उसी में hairfare करते थे यानि जो चीज दो रूपई की होती थी उसको वह 200 का दिखा देते थे और जो चीज 200 की होती थी उसको V갑 2000 ौले ले liते थे रैंक रिसिप्ट ले लेते थे ठीक है क्योंकि भाई आपकी पहचान जैसे देखा जाए तो आपकी पहचान किस से है बुक्स ओफ एकाउंट से ना तो बुक्स ओफ एकाउंट आपने खूब अच्छा बना रखा है जैसे सपोस करिए कि आपने एक बच्ची है जिसकी पर है नहीं बच्ची जिसकी राइटिंग एकदम चिराइक टांग यह सैंप है कि देखे हूं कि मैं देखें हों कि अगर नहीं देखें होगे घरर नहीं देखें होगे तो सान्या ग्रहरी की पापी दिख लिया जाएगा ही गर तो ना दिखाओ नॉ लीज़े देख लिजे आप अब यहाम को आप देखिएगा कि मैं कट करूं का नहीं की तो तो CDC वहाथ है तो आप यह देखो कि किसी का आप statement देखके आप 100% यह नहीं कह सकते कि उसका position बहुत अच्छा है अब आगे देखेंगे अगला point देखें परसनल बेस बेटा परसनल बेस ठीक है परसनल बेस और जज़मेंट क्योंकि जहाँ परसन की involvement आ जाती है एक चीज़ याद रखिए जहाँ परसन की involvement आ जाती है वहाँ पर गलतियों का भी चांस क्या हो जाता है बढ़ जाता है वलतियों का चांस क्या हो जाता है आपका बढ़ जाता है ठीक बड़ देखेंगे अगे देखेंगे अगला point है आपका क्या अगला point क्या है कि accounting is a done on the historic value of the assets historic value of assets का मतलब क्या होता है historic का मतलब होता है कि आपकी जो old value है आपकी जो क्या है old value है जैसे suppose करिए कि आपने एक mobile phone खरीदा 10,000 रुपए का ठीक है अब इसको आप दो साल के बाद बेचना चाहते हो तो आप इसका price कितना लगाओंगे आप कहोगे कि सर इसका price और अभी तो खरीदा था अभी तो खरीदा था 7000 में बेचेंगे लेकिन आपको मैं बताओं जितनी भी electronic चीजे होती है सब पे 25 परसेंट का आपका क्या करते हैं depreciation लगता है 25 परसेंट का depreciation लगता है 25 का depreciation के हिसाब से अगर मैं देखूं तो दस हजार माइनस तो दस हजार माइनस अपर एक बढ़वाओ नहीं भाई दस हजार माइनस 25 परसेंट पहले तर सब आजाएगा फिर माइनस 25 परसेंट यानि 5625 रुपए आएगा 5625 रुपए आएगा लेकिन आप आप बोल कितना रहे हो 7000 बोल रहे हो यानि कहने का सीधा सीधा मतलब यह है कि जो हम accounting में books of record करते हैं जो भी accounting transaction को record करते हैं वह हम historical base पर करते हैं हम उसको कभी भी current market value पर नहीं करते हैं और current market value इसलिए नहीं करते क्योंकि देख चीज दानो current market value या तो बढ़ा भी सकती है या तो current market value आपकी क्या कर सकती है गटा सकती है और एक चीज हमेशा याद रखिएगा कि जमीन को छोड़कर और natural made assets को छोड़कर क्या बोला मैंने natural made assets को छोड़कर बाकी हर चीज की value decrease होती है अब आप कहोगे sir natural made assets कैसे देखा जाए तो जमीन भी natural made है जो आपके सोना होता है हीरा होता है jewelry होती है कि कौन बनाता है जो jewelry आप सोनार से बनाते हो उसका दाम घटेगा लेकिन जो उसमें bricks में आता है उसका दाम बढ़ेगा बिस्किट वाला दाम बढ़ेगा jewelry जो human बना रहे हैं उसका दाम घटेगा लेकिन जो bricks वाला जो pure gold है उसका दाम automatic क्या होता रहेगा बढ़ता रहेगा क्यों क्यूंकि आपको भी पता है कि जिस चीज की shortage होती है उस चीज का price बढ़ता है कि एक समय था कि पानी आपको free में मिलता था आज का समय है पानी 20 रुपया का मिलता है और एक समय आएगा कि पानी आपको 100 रुपया का मिलेगा इंतजार करिए वह समय आएगा घबराईए नहीं तो यह दूसरा point है कहता है कि accounting is a done on the historical value of the assets फिर तीसरा point कहता है कि ignore the label of price change द्यान दीजेगा आप कोई भी प्रोडेक्ट उठाके लीजे उसका price क्या होता रहता है बढ़ता और घटता रहता है जब price बढ़ता और घटता रहता यानि उसका market value analyze कर नहीं रहे है तो उसका प्रभाव पड़ेगा की नहीं पड़ेगा automatic पड़ेगा जैसे जब मुझे पहली बार payment आई तो मुझे सौ डालर का 72 रुपया मिला था ठीक है दुबारा फिर जब मुझे पेमेंट आई तो सौ डालर का मुझे अब आप कहोगे सर कैसे बढ़ा अरे भाया डॉलर का रेट क्या हो गया बढ़ गया था ना पहले 672 था अब कितना है एक्टीटू है यह वी चीज आप देखिए ना उसको आपको record करना पड़ेगा लेकिन हम उसको क्या करते हैं इग्नोर कर देते हैं इसको क्या कर देते है इग्नोर हम record दो करते हैं 82 लेकिन हजार रुपए को क्या कर देते हैं इग्नोर कर देते हैं इसके effect को ही हम नहीं दिखाते है क्लियर हो गया बेटा यह आपका तीसरा क्या है disadvantage है फिर उसके बाद अगला point है इग्नोर इंदा qualitative information एक चीज जानिए जो जैसे suppose करिए कि एक employee है एक employee है बहुत इमानदार है एक employee है जो कि क्या है बहुत इमानदार है अब आप उसकी salary record करेंगे या उसकी इमानदारी record करेंगे आप उसकी salary record करेंगे कि इमानदारी आप उसकी salary record करेंगे इमानदारी उसकी आप record नहीं करेंगे और अगर वो छोड़ कर गया तो आपके business प प्रबाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा उसको आपने रिकॉर्ड किया क्या नहीं क्यों कि फिर अगला पॉइंट क्या कहता है इफेक्ट आप दा बिंडो ड्रेसिंग ये बिंडो ड्रेसिंग क्या होता है दिखाना था कुछ दिखा दिया क्या कुछ जैसे दिखाना था मुझे सौ रूपया और मैंने दिखा दिया कितना हजार रुपया होता है होता है और बिंडो ड्रेसिंग सबसे ज़्यादा जानते हो कहां दिखाया जाता है कहां किया जाता है नहीं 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 जब एक लड़का किसी लड़की को देखने जाता है उस समय बेटा बहुत बिंडो ड्रेसिंग होती है और उससे ज़्यादा बिं परफेक्ट ग्जामपल ऑप बिंडो ट्रेसिग ठीक है बटा इसको काट दो कहता है बिंडो ट्रेसिंग मेंस दा मैनिफलेशन अब अप अगांटिंग तो प्रेजेंट मतलब भक्राव बता दिया गया इतना बख्राव बता दिया गया यह लड़की समझ लीजे साछात देवी ही है मतलब इतना बखान इतना भकान हम लोग भी खुस हो गया हमारे घर में लगर आए सीधा देवी ही उतरेंगी चलो ठीक है एक महीना कुछ नहीं हुआ और दूसरे महीना धीरे धीरे परत खुलना शुरू हुई तो आज देवी से हम लोग कहते हैं देवी दूरे रहो ठीक है जैकाली कलकत्ते वाली इफेक्ट ऑफ दा विंडो ड्रेसिंग जली आगे देखेंगे तो इस आर दा इस इस दा लिमिटेशन आप अप अगे देखेंगे फिर उसके बाद जल्दी से यूजर देख लेते हैं यूजर आपको बताई दिया था मैंने एंटर्नल यूजर और एंटर्नल यूजर यूजर में देख लेज्ग कौन नहीं हमें मैं एपम्ध मेंजमेंट है देख लेते और ये वाला कहता है what are the quality character of the accounting information ये सर क्या है सर क्या क्या विसेस्ता होनी चाहिए accounting information की बेटा ये चार पॉइंट याद रख लीजेगा ये चार पॉइंट आपको याद रखना है पहला क्या है reliability reliability का मतलब क्या होता है आप उस information पर विस्वास कर सके आप उस information पर क्या कर सके information किसके लिए होनी चाहिए आपके लिए होनी चाहिए और तीसरा उस information को आप क्या कर सको बेटा समझ सको और चौथा और last कि उस information को आप क्या कर सको compare कर सको क्या कर सको बेटा compare कर सको तो ये चार विसेस्ताएं होनी चाहिए किसी भी financial information के में किसी भी financial information में ठीक है यह चार विसेशता हैं होनी चाहिए पहला क्या है आपका मेरे साथ एक बार बोल दीजे पहला क्या है आपका reliability दूसरा क्या है relevance तीसरा क्या है understandability और चौथा क्या है आपका comparability clear हो गया बेटा यह चार विसेशता हैं अगर है तो आपकी जो financial information है financial information मतलब क्या वही balance sheet, profit and loss statement या फिर आपका जो भी report है ठीक है अब कुछ और point देख लेते हैं कहता है explain the system of accounting याद रखिएगा system of accounting बिटा दो system है अपने इंडिया में अपने इंडिया में कितने system है दो system है एक है आपका double entry system और दूसरा क्या है आपका single entry system और आपको मैं बता हूँ इस double entry system और single entry system का आपको पढ़ना पढ़ेगा दोनों पढ़ना है आपको double हाँ दोनों से लेबस में है double entry system से हम लोग क्या करते है बिटा journal entry करते है क्या करते है बिटे journal entry करते है और यह double entry system हमेशा किस organization में use होता है all type of organization क्या कर सकता है ऐसा नहीं कि इसके लिए कोई बिसेश बनाया गया है लेकिन जर्नली जो बनाये जर्नली जो double entry system follow किया जाता है वो middle organization और आपके long और large organization के लिए क्या किया जाता है large organization के दोवारा use किया जाता है double entry system और single entry system थोड़ा सा देख लेते हैं double entry system है क्या double entry system की बात करेंगे तो ये double aspect principle पे काम करता है किस पे काम करता है विटा double aspect principle पे काम करता है यानि आप हर transaction को ध्यान से सुनिएगा सामने देखिए सभी लोग हर transaction को आपको दो भागों में लिखना है एक भाग होगा debit और दूसरा भाग क्या होगा क्रेडित और debit बराबर होगा किसके credit के और credit बराबर होगा किसके debit के यानि debit और credit ये दो भाग है मतलब आपको हर transaction को इन्हीं दो भागों में क्या करना है विटा record करना है clear हो गया point fund clear हो गया उसके बाद आगे बात करते हैं देखिए लिखा भी है कहता है every transaction has the two aspect debit or a credit of an equal amount फिर कहता है this system is accounting recognized and record the both aspects of the transaction फिर single entry की बात करते है single entry system में आपका एक चीज जानिए कि single entry system में आपको दो portion में record नहीं करना है बलकि कितने portion में record करना है बेटा सिर्फ एक portion में ही record करना है देखिए क्या लिखा है only one aspect to record or both the aspects are not record of all the transaction जैसे आप सबजी वाले होते हैं जो छोटे किराना दुकान वाले होते हैं एक double entry system follow नहीं करते हैं यह single entry system follow करते हैं लेकिन जो company वो होती हैं वो सब आपका double entry system क्या करती है follow करती है but clear हो गया गया उसके बार अब हम बात करते हैं थोड़ा सा advantage बात कher लेते हैं double entry सिस्टम का, तो सभसे पहला इड्वांटेज क्या है कि ये आपका क्या है? scientific सिस्टम है. scientific सिस्टम का मतलब क्या होता है? scientific सिस्टम का मतलब होता है, result-orientierenate system. result-oriented system. इसका मतलब ये है कि ये जो cookie double entry system है, ये ऐसे ही नहीं बनाया गया है. इसके लिए एक proper research team ने काम किया है एक proper technique के द्वारा इसको record किया जाता है आपको मैं बताऊंगा जब आप अगला chapter पढ़ेंगे जिसमें हम accounting principle पढ़ेंगे तो accounting principle में एक principle है जिसका नाम है double aspect principle और double aspect principle में ये चीज़ें बताई गई है कि transaction को हमको कैसे record करना है इसको debit करना है और किसको आपको क्या करना है credit करना है फिलाल मैं आपको एक चीज़ यहां पर और बता देता हूँ कि जितने भी आपकी assets होती है जितने भी आपकी क्या होती है बेटा assets होती है जितने भी आपके क्या होते है expense होते हैं इन सब को आपको debit करना होता है देखो जान दो जितने भी आपके assets होते हैं या जितने भी आपके क्या होते हैं expense होते हैं इन सब को आपको क्या करना है debit करना होता है जितने भी आपके capital होते हैं जितने भी आपके capital होते हैं जितने भी आपकी income होते हैं या जितने भी आपकी liability होती है बेटा तुन समझ गया ना उन सब को आपको क्या करना होता है credit करना होता है द्यान से सुन लीजे जो भी जो भी आपकी assets होती है जो भी आपकी assets होती है या जो आपकी expense होती है इसको आपको note कर लेना अच्छे से note करना है इसको जो भी आपके assets होते है या जो भी आपके expense होते है इनको आपको क्या करना है debit करना है जो आपकी capital होती है या जो आपकी income होती है या जो आपकी क्या होती है liability होती है इसको आपको क्या करना है credit करना है इस बात को आपको याद रखना है यूंकि जब मैं आपको journal entry कराऊँगा ध्यान से सुनिएगा जब आपको journal entry कराऊँगा तो यह चीजे वहाँ पे मैं फिर से repeat करूँगा इसी वज़ा से इसको हम क्या कहते है scientific system कहते है यानि अगर कोई assets है आख मूद कर उसको debit करो अगर कोई expense है आख मूद कर debit करो अगर कोई capital है या कोई liability है या कोई income है उसको आप क्या करो आख मूद कर credit करो clear हो गया जिस प्रकार से अगर आपका सरदर्द हो जाएगा सभी हो जाएगा ठीक है तो double entry system का सबसे पहला advantage यह है कि यह आपका क्या है systematic record है फिर उसके बाद अगला point कहता है कि a complete record of the transaction इसमें हम लोग क्या करते है कि हर transaction की complete monitoring करते हैं दोनों side में record करते हैं यानि purchaser का side भी record करते हैं और आपका क्या करते हैं seller का side भी record करते हैं कहता है since both the aspects of the transaction are a consider there is the complete record of each and every transaction फिर कहता है using these records are able to compute profit and loss easily यानि इस double entry system से आप profit and loss को बड़ी ही सरलता से complete कर सकते हैं calculate कर सकते हैं फिर अगला point कहता है कि check mathematical accuracy अर्थमेटिकल का मतलब क्या होता है जोड़ना घटाना वाला concept है अर्थमेटिकल का मतलब क्या होता है जोड़ना घटाना पूरा करना भाग करना यह आता है यह आपका क्या रहता है इसमें accuracy रहती है accuracy का मतलब कि सबकुत सही सही रहता है फिर एक और देख लीजे कैता है Determine the profit and loss and the difference of the financial position भई सी रिसी बात है profit and loss के बारे में पता करेंगे financial position के बारे में आप easy way में पता कर सकते हैं फिर उसके बाद last है आपका क्या helpful in the decision making यानि ये helpful in the decision making ये चीज क्या बताई है आते ही सुरुवात में बता दिया था आते ही क्या कर दिया था सुरुवात में बता दिया था स्क्रीन शॉट ले लो दूदी से इसका अब आज की क्लास का लास्ट टॉपिक और इस चाप्टर का भी आपका लास्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है नहीं लास्ट है last नास्ट Raw last topic एफ बहुत ध्यान से सुनियेगा चार से पांच नमबर का सवाल आता है वेटा इटा कीरा branch of accounting जिसकी शुरुआत हम लोगों ने शुरुआत जिसका starting ही हम लोगों ने यहीं सि remote branch of accounting branch of accounting पहला क्या है financial branch दूसरा क्या है आपका मेनेजमेंट ब्रांच और फिर तीसरा क्या है आपका कॉस्ट एकांटिंग या कॉस्ट ब्रांच फाइनेशल की जब हम बात करते हैं तो इतनी देर से हम लोग क्या पढ़ रहे हैं फाइनेशल ही तो पढ़ रहे हैं पढ़ लीजे एक बार फिर से जल्दी से कहता है कि it is that branch of the accounting which deal with the past data of the business past data का मतलब क्या होता है जो data हम अल्रेडी रिकॉर्ड कर चुके हैं जो data हम लोग क्या कर चुके हैं अल्रेडी रिकॉर्ड कर चुके हैं which is a journally from one year and end with the preparation of the financial statement like a profit and loss account like a profit and loss account indicate the profit earn and loss included during the particular period फिर उसके बाद balance seat indicate the financial position that is the assets and liability held on the last date of the accounting period एक formula आपको याद रखना है एक short form आपको याद रखना है G.A.A.P. कई बार एक एक नंबर का सवाल यहां से आया है G.A.A.P. कई बार नंबर पूछा गया है और इसका full form होता है क्या जर्नली एक्सेप्टेड एककाउंटिंग पॉलिसीज कभी कभी प्रेंसपल दे देगा कभी कभी क्या कहते है आपका पॉलिसी के जगा कुछ और दे देगा ठीक है लेकिन आपको क्या याद रखना है पॉलिसी याद रखनी है ठीक है तो जो भी आप books of account prepare करते हैं वो आप GAAP यानि जर्नली एक्सेप्टेड एककाउंटिंग पॉलिसी के बेस पर ही prepare करते हैं कि बेटा clear हो गया कहता financial statement is a prepare on the base of the GAAP जिसे हम gap भी कहते हैं clear हो गया तो ये था हमारा financial accounting थोड़ा सा बात कर लेते हैं cost accounting की तेकि cost accounting की जब हम बात करते हैं ध्यान से सुनिएगा जब भी हम कोई भी goods और service द्यान से सुनिएगा कोई भी हम क्या बोला बेटा मैंने goods और service अगर prepare अगर इसका हमें क्या पता करना रहे कॉस्ट पता करना रहे अगर हमें इसका क्या पता करना रहे बिटा कॉस्ट पता करना रहे तो इसके लिए हमें किसका सहारा लेना पड़ेगा कोस्ट एकाउंटिंग का सहारा लेना पड़ता है किसका सहारा लेना पड़ता है कोस्ट एकाउंटिंग का सहारा लेना पड़ता है अगर आपको याद हो तो मैंने आपको एक और्गनाईजेशन टाइप का कुछ डाइगराम मनाया था वो डाइग्राम कहा है मैं एक बार देख लेता हूँ आपको बताता हूँ मैं रुख जाई एक मैठ यह रहा यह रहा वो डाइग्राम ज्यान दीजे यह रहा वो डाइग्राम organization वाला देखिए मैंने आपको क्या बताया था organization दो तरीके के होते हैं एक होता है आपका profit making organization और एक होता है क्या आपका non profit making organization तो जो profit making organization होता है इसमें दो भाग होते हैं एक होता है manufacturing और एक होता है trading बेडा सामने देखेंगे manufacturing और trading तो यह जो trading organization होता है ये trading organization follow करता है किस accounting को financial accounting को ये follow करता है trading organization follow the financial accounting आप लोगों ने वो diagram बनाया होगा nah उस diagram के आगे इसे लिख लिएजे और जो manufacturing accounting है ले जो manufacturing organization है ये cost accounting को follow करता है और कॉस्ट अकाउंटिंग के साथ साथ यह किसको फालो करता है फाइनेशियल को भी फालो करता है ठीक है हाँ मैं कहता हूँ कि आप एक समोसा बेचने वाले ही क्यों ना हूं कि तो भी आपको आपके हर एक समोसे की लागत को पता करना पड़ेगा और एक समोसे की लागत में ध्यान से सुनिएगा किसी भी प्रोडेक्ट को मैटेरियल लेबर और other expense ही effect करते हैं ध्यान से सुनियेगा other expense ही effect करते हैं और other expense में 4 चीज़ें आती है आपकी ध्यान से सुनिये कितनी चीज़ें आती है 4 चीज़ें पहला आता है factory expense factory expense office expense selling expense और distribution expense इनके अलावा अन कोई भी खर्चा नहीं होता जान लीजे किसी भी product को बनाने से लेकर उसके बेचने तक यही आपके expense responsible होते हैं material, labor, other expense और other expense में factory expense, office expense, selling expense, distribution expense और इन सब की monitoring करेगा कौन आपका cost accounting इन सब की recording करेगा कौन आपका cost accounting ना की कौन financial accounting क्योंकि cost accounting का काम ही है क्या cost को identify करना cost को क्या करना identify करना और सिर्फ cost को identify ही नहीं करना है जान से सुनिए cost को ही identify नहीं करना है बलकि cost को control भी करना है cost को क्या करना है बेटा कंट्रोल करना है ये दो objective होते हैं cost accounting के ये दो objective होते हैं आपके किसके cost accounting के point clear हो गया वेटा आई ये फड़ा फड़ा उसको पढ़ लेते हैं इसको जल्दी से आप लोग इसका screenshot ले लीजेगा और जो diagram है उस diagram में इसको अच्छे से बना लीजेगा अब आगे बढ़ते हैं हम लोग और जो आपकी definition को पढ़ते हैं और फिर अपनी क्लास को कि आप करते हैं आपका ये चैप्टर आज पहला चैप्टर यहीं पर आज क्या हो जाएगा क्तम हो जाएगा कि क्या लिखा है पढ़ लीजे एक बार कहता है कि it is the book of the account it is the बेटा बुक यह बैंक नहीं बुक है यह अपका it is the book of accounting which deal with the costing aspect of the business deal with the costing aspect of the business transaction all the cost present and the future are recorded is a classified report under the cost accounting in this accounting process under to determine the cost production of the business entity by analyzing the input and the fixed cost of the production it also capture the cost operation of the business cost measure by using the various tool and the technique यहां पर लिखाया भी है लिखा भी है डिफाइन दा व्यारियस दिखे आप लिखा भी है material लेबर ओवर हैड डिटर्माइन दा कॉस्ट मेजर्मेंट यह सारी चीजे जानते हो आपको खूब detail में पढ़ोगे जब आप अगले semester में आऊगे जब अगले semester में आप लोग cost accounting पढ़ोगे जब अगले semester में क्या पढ़ोगे आप cost accounting वहां पर यह चीजे खूब अच्छे से फिर से में आप लोगों को पढ़ाओंगा management accounting को देख लो बेटा management accounting अगर हम बात करें तो management accounting जानते हो क्या होता है finance accounting plus cost accounting इन दोनों को जोड़ लो report बना लो decision ले लो और फिर क्या ले लो decision ले लो बस यही है काता है कि एक तिस पर्च अप्रूग कुछूग फिप्रव गडूग जिस्टेर निश्टेर के एक तफ घ्टिट टिर्ट इन्ट इन अनार टेल इस्ट लिए अधिन विद्ध इस्टेरी चोंटी खिएिस श्टोर्ग कॉंट इस घैंप्स इस एंचिटेर्ड आटन एंट वू इसको समाप्त करते हैं और आपका यह चाप्टर यहीं पर बेटा क्या होता है यह आपका समाप्त भी होता है देखिए जो आपको स्टार्टिंग में मैंने लिखाया था अगर आपको याद हो हो गया इए उतल गया कि नहीं खत्त हो गया है अब आपको करना क्या है पूरे न degradation को जितना भी है आप अगर आपको कोई भी चीज न समझ में आई हो तो नीचे आपका स mainशिक रहता हे दिया रहता है चलता रहता है उस पर आपको मैसेज करना है और जो भी बच्चे हमारी ओफलाइन क्लास को जॉइन करना चाहते हैं नीचे दिये गए नंबर पे आप हमें कॉल करें आपका सेकंड सेमिस्टर का बैच स्टार्ट हो गया है ठीक है आप सभी अपना ख्याल रखिए कोई भी दिक्कत हो आप सामने से कॉल करिए मिलेंगे कल तब तक के लिए जैहिन जैभोले नात